नमस्कार। Zee Business के इस कमोडिटी कॉन्क्लेव में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। एक्चुअली आप सबका स्वागत करते हुए मुझे बड़ी खुशी हो रही है और खुशी इस बात की है, एक तो बड़े लंबे समय बाद हम लोग आपस में फिर से खुलकर मिलने लगे हैं। मिलना तो शुरू किया था, लेकिन खुलकर मिलना अब हो रहा है, क्योंकि आप देख सकते हैं जिस डर के माहौल से पिछले दो तीन साल हमने निकाले हैं, उससे बाहर निकलकर, और ये पहला और सबसे बड़ा एक ग्राउंड इवेंट के तौर पर हम कमोडिटी कॉन्क्लेव कर रहे हैं, और जो आप सब लोगों का उत्साह और पार्टिसिपेशन इसमें मुझे दिख रहा है, वाकई में मुझे बहुत खुशी हो रही है आप सबका स्वागत करते हुए, न सिर्फ मुंबई से बल्कि देश भर से हमारे साथ पार्टिसिपेंट्स हैं जो कमोडिटी बाजार से जुड़े हुए हैं। चाहे रेगुलेटर्स के तौर पर देखें आप, हमारे साथ सेबी के होल टाइम मेंबर मोहंती साहब हैं, देश के सबसे बड़े कमोडिटी एक्सचेंज एमसीएक्स के एमडी पीएस रेड्डी साहब हैं, जेम्स एंड ज्वेलरी एसोसिएशन और बुलियन मार्केट से जुड़े हुए सारे दिग्गज हैं, कमोडिटीज के सारे पार्टिसिपेंट्स को रिप्रेजेंट करने के लिए सिपाही के हमारे टॉप ब्रास हैं, देश के दिग्गज कमोडिटी ब्रोकर्स में से मोतीलाल ओसवाल का नाम सबसे ऊपर आता है, किशोर नाने साहब हमारे साथ हैं और बाकी सब लोग हैं। तो जब रेगुलेटर्स हों, एक्सचेंजेस हों, पार्टिसिपेंट्स हों, ब्रोकर्स हों, तो फिर प्रोग्राम का सक्सेसफुल होना तय है और इस सब के लिए आप सबका बहुत बहुत आभार। एक्चुअली इस कार्यक्रम से हम हासिल ये करना चाहते हैं कि पिछले नौ दस सालों में कमोडिटीज मार्केट में जो ग्रोथ होनी चाहिए उस ग्रोथ के बजाय डी ग्रोथ हो रही है। हम उल्टा जा रहे हैं। सत्तर हजार करोड़ के वॉल्यूम से हम घटकर तीस बत्तीस हजार करोड़ के वॉल्यूम पर आ गए हैं। अब वॉल्यूम का घटना बढ़ना एक तरह से आप कह सकते हैं ये तो भाई ब्रोकर्स के डिस्कशन का विषय है, उनका बिजनेस कम या ज्यादा होता है। जी नहीं, अगर आप दुनिया भर में डेवलप्ड मार्केट्स में देखें जो जिस तरह की डेप्थ कमोडिटी बाजार में है वो हमारे यहाँ मिसिंग है। दो तरह के कारण हैं। एक कारण तो टेक्निकल रीजंस है कि भाई जब से सीटीटी लगा है कमोडिटीज ट्रांजैक्शन टैक्स, तब से वॉल्यूम्स काफ़ी कम हुए हैं, उसके अपने इम्पैक्ट हैं, दिख भी रहे हैं। दूसरा ये कि कहीं न कहीं इस कॉन्क्लेव में हमें इस बात की चर्चा करनी है, इस बात को आगे बढ़ाना है कि हम किस तरह से एक मजबूत कमोडिटी मार्केट बना सकते हैं, और वो मार्केट इस तरह से होना चाहिए कि न सिर्फ एक्सचेंज पर एक ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म के तौर पर जो कमोडिटीज ट्रेड कर रही हैं उनका मार्केट मजबूत बने, बल्कि उसका जो ग्राउंड लेवल के साथ है, मंडियों के साथ है, किसानों के साथ है, ट्रेडर्स, हेजर्स, इन्वेस्टर्स, बड़े कॉर्पोरेट्स, उनका एक तालमेल किस तरह से ऐसे बने कि सही प्राइस डिस्कवरी हो, स्पेकुलेशन कम से कम हो, न सिर्फ फ्यूचर्स में ट्रेड हो, स्पॉट मार्केट उनके साथ प्रॉपरली लिंक कर पाए, और इस दिशा में हम जितना जल्दी और जितना ज्यादा जितना बेहतर काम कर पाए, यही इस कॉन्क्लेव की सक्सेस होगी। मैं धन्यवाद देना चाहता हूं सेबी को, जिन्होंने हाल ही में एक बड़ा कदम उठाया है कमोडिटीज मार्केट में FPI यानी कि फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स को अनुमति दी है। I am sure, और आप सब ये जानते मानते हैं कि इससे काफ़ी कुछ मदद मिलेगी कमोडिटीज बाजार में थोड़ा और लिक्विडिटी, डेप्थ और वॉल्यूम लाने की। और उसकी ज़रूरत इसलिए है ताकि आपको ट्रांसपेरेंसी के साथ कम से कम इंपैक्ट कॉस्ट पर बड़ा से बड़ा पार्टिसिपेशन आए और सही प्राइस डिस्कवरी हो। इस दिशा में एमसीएक्स को भी धन्यवाद देना चाहता हूं, जिन्होंने कई सारे नए प्रोडक्ट्स लॉन्च किए हैं और बुलियन, एनर्जी, बाकी कई सारी ऐसी कमोडिटीज हैं जिनके मामले में तो वो अग्रणी एक्सचेंज है ही, लेकिन जिन प्रोडक्ट्स में छोटी-छोटी चीजें हैं कि आपको मिनी गोल्ड भी इंट्रोड्यूस करना है, जहां इन्वेस्टर्स की, हेजर्स की रिक्वायरमेंट है, उनको देखते हुए प्रोडक्ट लाना, ये अपना आप, अपने आप में बड़ी बात है। Zee Business, वैसे तो जैसा आप जानते हैं, हम पिछले दो साल से नंबर वन बिजनेस चैनल हैं, और ये नंबर वन बिजनेस चैनल सिर्फ ऐसा नहीं कि हिंदी में है, हिंदी इंग्लिश सारे चैनल्स मिलाकर और बाकी जो चार चैनल्स है वो मिलाकर चालीस परसेंट है, हम साठ परसेंट से ज़्यादा हैं। और इस नाते हमारी जिम्मेदारी ज़्यादा है कि हम कमोडिटी मार्केट को किस तरह से मजबूत बनाएं। और मुझे कहते हुए ये बड़ी खुशी है कि आमतौर पर बिजनेस चैनल्स पर कमोडिटीज़ की उपेक्षा की जाती है, उन्हें ठीक है यार कर लो, कमोडिटीज़ है, थोड़ा सा इन्हें भी समय दे दें।
और पिछले चार साल में मेरे Zee Business पर आने के बाद में हमने कमोडिटीज का कवरेज बहुत ज़्यादा बढ़ाया है। पिछले जब हम चार साल पहले जो करते थे उससे दुगुना से ज़्यादा हम कवरेज कर रहे हैं, क्योंकि हम वास्तव में ये मानते और सोचते हैं कि एक मजबूत कमोडिटी मार्केट इस देश के लिए बहुत ज़रूरी है और इसमें बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है। कोई बड़ी बात नहीं कि आने वाले कुछ सालों में आप एक अलग से कमोडिटीज का अलग से चैनल देखें, हिंदुस्तान उसके लिए तैयार होगा, इस बात का मुझे पूरा भरोसा है। अगर ऐसा होगा तो वो करने वाले सबसे पहले हम होंगे। इक्विटी के साथ साथ नो डाउट जब चैनल नंबर वन होता है तो आपको ये पता है कि कहीं न कहीं से आपको व्यूअरशिप मिलती होगी, लेकिन मुझे कहते हुए ये बड़ी खुशी है कि जितने भी हमारे कमोडिटी मार्केट के कवरेज के स्लॉट्स हैं वहां पर हम अनडिस्प्यूटेड और बड़े मार्जिन से नंबर वन है। और ये इसलिए है कि हमारी जो मजबूत टीम है, जो आप सब लोगों के साथ, बाजार के पार्टिसिपेंट्स के साथ, रेगुलेटर्स के साथ, एक्सचेंजेस के साथ बहुत अच्छे कोऑर्डिनेशन के साथ सबसे पहले खबर आप तक पहुंचाने की कोशिश करती है। मार्केट में जो ट्रेंड्स हैं, जो कुछ भी डेवलपमेंट हो रहे हैं, उसे सबसे पहले आपको बताने की, समझाने की कोशिश करती है। उसका बड़ा फायदा आपको भी मिलता है, चैनल को भी मिलता है। मैं सिर्फ आपसे ये कहना चाहता हूं कि अगले ढाई घंटे हम बहुत सारे मुद्दों पर विचार विमर्श करेंगे, हम रेगुलेटर्स की बात सुनेंगे, एक्सचेंजेस की बात सुनेंगे, आप सबके अपने विचार हम सुनेंगे और अंत में हमारा फोकस इस बात पर है कि हम किस तरह से एक मजबूत कमोडिटी मार्केट का निर्माण हिंदुस्तान में करें। और होना ये चाहिए, चाहे आप मुझे हार्डकोर इक्विटी वाला समझते हो, लेकिन मैं चाहता हूं कि इक्विटी मार्केट को हमारा कमोडिटीज मार्केट मजबूती से टक्कर दे। कहते हैं ना कि अगर एरोप्लेन एक ही इंजन पर उड़े, एक इंजन की ताकत पर उड़े, तो फिर उसके एक्सीडेंट होने के भी खतरे होते हैं और जिस ऊंचाई पर और जिस स्पीड से आप उड़ना चाहते हैं वो आप नहीं कर पाएंगे। दोनों इंजन की बहुत जरूरत है। वैसे ही हमारी मजबूत इकोनॉमी के लिए, हमारी मजबूत मार्केट प्लेस के प्लेस के लिए इक्विटी और कमोडिटीज ये दो इंजन है जिनकी बहुत सख्त जरूरत है, जिससे कि किसानों को उनकी फसल का सही दाम मिल पाए, ट्रेडर्स को हेजिंग करने के मौके मिले, बड़े-बड़े कॉर्पोरेट्स अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से अपनी प्लानिंग कर पाएं, एक्सचेंजेस मार्केट को अच्छे तरीके से चला पाएं और रेगुलेटर्स को कम से कम काम करना पड़े। यही मैं चाहता हूं। आप सबका एक बार फिर से दिल से बहुत बहुत धन्यवाद और यहां आने के लिए मेरा हृदय से आभार और उम्मीद करता हूं अगला जो दो ढाई घंटे का समय है आपके हम सबके लिए बहुत ही आ, अच्छे डिस्कशन वाला होगा और निर्णायक साबित होगा। Thank you so much, धन्यवाद।